हेलो इट्टू स्टूइनेट्स आप सुपर स्वागत है मारे चानल Amplitude Studies 2.0 में देखिए टाटा एलेक्ट्रोनिक्स में मैंने कुछ दिन पहले भी आपको एक अपडेट दिया था और उसमें MMIT शायद महराज गंज में आ रहा था ये और अब ये देखे लखनों में आ रही कंपनी तो जो अब ही आज पास के इधर हैं बच्चे वो इसमें participate कर सकते हैं मैं फिर से बता दूँ कि अभी ये फिलहाल जो है वो female candidates के लिए है और जल्दी ही इसमें जो है वो male candidates के लिए भी opportunity आईगी तो आप search भी करती रहिएगा जैसे ही किसी को कुछ मिलता है तो रंद मेने पास भेज देंगे तो बाकी स्वत बच्चों को भी पता लग जाएगा देखे जोईन दे टाटा ड्रीम एन एक्साइटिंग ऑपरचुनिटी फॉर डिप्लोमा गेंडिडेट्स प्लेस्वेंट ड्राइव इन कैंपस पर टी पील क्वालिफिकेशन आपकी जो है वो रिसेंट डिप्लोमा ग्रेजुएट्स होने चाहिए ठीक है और यह पासिंग आउट यह दो हजार चॉबिस यानि कि जो इस समय सिक्थ समेस्टर में फाइनल समेस्टर में है वो सिपिट कर सकते हैं मेकैनिकल मेक्रोनिक्स, इलेक्ट्रिकल एलेक्ट्रोनिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनिंग और प्रोडक्शन इंजीनिक्स यह बच्चे जासकते है, जे जेर फीमेल एज 17 से उपर होनी चाहिए 18 या उसके उपर salary जो है अपकी CTC 2.8 lakhs है परनम जो कि काफी अच्छा है physical requirements no restrictions in weight and height है vision नॉर्मल होना चाहिए without spectacles होना चाहिए 6 by 6 होना चाहिए मतलब job location आपकी होजर Tamil Nadu में है ये दूर है तो 4-5 लड़किया मिलकर के ही apply करें तो ज़्यादा पेटर है job role engineering team member as technician second ऐसा होता है कि 4-5 सहलिया रहती है तो फिर उस case में रहना और ये सब चीज़े एक साथ हो जाती है एक दूसरे को मांसिक संबल भी मिलता है तो इसलिए जो है आपके साथ में कार डिप्लोमा सर्टिफिकेट ट्रांसफर सर्टिफिकेट कंसॉलेड़ मार्क शीट बैंक अकाउंट डिटेल्स फिर प्रसीजर क्या है PDT टेस्ट होगा मतलब साइक साइको डिटेस्ट टेस्ट पे नॉलेज टेस्ट और वन-टू-वन डिसकेशन विद एचार होगा कैंडिडेट्स विल बी रिक्वाइर टो अंडर्गो ए मेडिकल फिटनेस चेकप ड्राइब डिटेल्स 25 मही को यह होने अब जा रहा है सारे 9 बज़े से Government Girls Polytechnic प्लक 9 में और कॉंटेक्ट डिटेल्स यह दी है कोई अगर दिक्कत है तो आप इस पर बात कर सकते हैं तेके सब सारे प्रिंसिपल्स को लेटर भी दिया गया है समस्त प्रिधना चाहरे चाहें वो राजकी हो गवर्मेंट कॉलेज हो चाहें वो एडिट हो चाहें वो प्राइवेट हो 17 तारिख यारे कि आज की डेट का ही यह लेटर है और इसमें यह बताया गया है कि 25 को संस्था में अन्तिम वर्ष की छात्राओं है तो टाटा इलेक्ट्रोनिक्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का ड्राइव का आज़न हो रहा है उप्त कंपनी का लक्षे महीला कार्मीकों की भागेदारी वढ़ाने है तो पैन इंडिया 400 महीलाओं का चेयन करना है मापदंड यह मैंने आपको पहली बता दी है उपर उस पैम्प्लेट में और इसमें यहां पर लिंक दिया है डिस्रिप्शन यह लिंक है वह डिस्रिप्शन में दे दूंगा मैं तो आप जो है वो इस पर रेजिस्टर कर लेंगे और फिर उसके बाद जाएंगे फिर उसके बाद जो दस्तावेज हैं वो हार्ड और सॉफ्ट तूनों कॉपी में लाना है ताकि कोई असवीधन न हो सॉफ्ट कॉपी में लाने का मतलब आपके पास मोबाइल में पीडिएफ वगरा में पड़े हो ठीक है ना तो आता सभी प्रतानाचारे उसे निवेधन है कि सभी पात्र छात्राओं को ड्राइब में प्रतिभाग करने हैं तो प्रोटसाहित करें ताकि कमपनी से इंट्रेस्ट ही नहीं लेते उसमें तो फिर उस कमपनी को बिलाना अगले साल मुश्किल हो जाता है तो इसलिए आप लोग जो है जादा साधा पाटिसिपेट करें बाकी इसमें आगे देखते हैं तो यहाँ पर दिखे यह मेसेज सारे प्रिस्पिपल्स को दिया गया है विद immense pleasure I would like to inform you that our institution is organizing a placement drive for hiring female candidates for Tata Electronics on 25th May 2024 in the campus of Government Girls Polytechnic लगना हो तो GGPL में 25 मही को drive हो रहा है the job description and required documents are mentioned below so I request you to kindly share this information with your final year girls student link of registration यह है यह मैं डिटेल में दे दूंगा आपको CTCH वगरा यह सब यहाँ पर documents वगरा वो सब हम पहले ही उपर बता चुके हैं यह संजीब कुमार सिंग प्रिंसिपल है एसके सिंग यह आपके जीकप के secretary भी है आपने अकसर सुना होगा तो वहाँ पर पूरा नाम लिखा हुआ यहाँ पर यह प्रिंसिपल साहब है अच्छी opportunity है आप सारे महिला जो जात रहे हैं उनको सूचित करें उनको knowledge में लबा जाए उनके चाहें कॉलिज में भी यह सूचना जाएगी वहाँ से भी पता लगेगा कोई अगर रहे जाता है तो वो इस वीडियो के माध्यम से भी जानकारी प्राप्त कर सकता है और registration करने के उपरान दवाँ पहुँचे और मैं वही suggest करूँगा कि आप 3-4 लड़कियां मिल करके जाएं 5-6 लड़कियां मिल करके जाएं ताकि 2-3 का selection हो जाएं ताकि वहाँ पर जाने आने में और इन सब चीजों में दिक्कत ना रहे है तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें दोस्तों में शेयर करें चैनल प अब से ऐसे ही किसी नेक्स वीडियो में धन्नेवाद